हेलो स्टूडेंट्स, लास्ट वीडियो में हमने इंटरनल एनर्जी के बारे में पढ़ा था और उसमें हमने देखा कि इंटरनल एनर्जी किस तरह से एक स्टेट फंक्शन कही जा सकती है और इंटरनल एनर्जी में जो चेंज है वो किस तरह से लाया जा सकता है, या तो सिस्टम पर वर्क करके या सिस्टम के द्वारा जब वर्क किया जाता है सराउंडिंग्स पे। और दूसरा जो फैक्टर है वो हमने देखा था कि heat heat is produced by system और heat is absorbed by system, मतलब कि सिस्टम जो है वो हीट सराउंडिंग्स को दे रहा है या सराउंडिंग से वो हीट ले रहा है, ठीक है। तो हीट ट्रांसफ़र मतलब, तो ये हमने दो फैक्टर्स देखे थे कि किस तरह से ये इंटरनल एनर्जी चेंज के लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकते हैं। और उसके बाद हमने एक जनरल इनका जो अगर दोनों ही फैक्टर्स इन्वॉल्व हैं, सिस्टम जो है वो वर्क में भी वर्क भी कर रहा है या उस पर वर्क हो रहा है और हीट प्रोड्यू हीट ट्रांसफ़र भी हो रहा है, तो दोनों को मिलाकर जो इंटरनल एनर्जी का हमारे पास एक इक्वेशन आती है इंटरनल एनर्जी की चेंज की, that is delta U is equal to Q plus V, Q plus W, ठीक है। यहाँ पर क्यू क्या है, Q is heat transferred from system to surrounding और from surrounding to system, and it is W is work done by system और डन ऑन द सिस्टम. और मैंने आपको ये भी बताया था कि आपको ध्यान रखना है कि Q की वैल्यू कब पॉजिटिव या नेगेटिव होती है और W की वैल्यू कब पॉजिटिव या नेगेटिव होती है, ठीक है। तो ये है इंटरनल एनर्जी। ये तो हमने थ्योरेटिकल इसके बारे में पढ़ा, लेकिन अब हम देखते हैं कि जब हम वर्क की बात कर रहे हैं कि वर्क किस तरह से इंटरनल एनर्जी चेंज के लिए रिस्पॉन्सिबल हो सकता है, तो हम उसको प्रैक्टिकली भी देखते हैं कि एक्चुअल में कैसे है कि जब सिस्टम वर्क कर रहा है या सिस्टम पर वर्क हो रहा है तो किस तरह से इंटरनल एनर्जी में चेंज आता है। तो आप लोगों को पता है कि काफ़ी सारी जो रिएक्शंस होती हैं उनमें गैस प्रोड्यूस होती है, ये मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी बताया था। Many chemical reactions involve production of gases which can do mechanical work. अब सिंपल सी बात है, गैस प्रोड्यूस होती है अगर किसी भी किसी भी केमिकल रिएक्शन में गैस प्रोड्यूस हो रही है तो गैस क्या करेगी, गैस के अंदर एनर्जी है, काफ़ी सारी काइनेटिक एनर्जी है। आप सब जानते हो कि कोई भी मैटर है, मैटर है उसकी लिक्विड स्टेट की बात करें हम, सॉलिड स्टेट की बात करें या गैसियस स्टेट की बात करें, उसके पार्टिकल्स में सबसे ज़्यादा एनर्जी कौन सी स्टेट में होती है, गैसियस स्टेट में। सबसे ज़्यादा काइनेटिक एनर्जी होती है उस टाइम पर पार्टिकल्स की जब वो गैसियस स्टेट में है, यानी कि गतिज ऊर्जा।
आप जानते हैं कि गैसियस स्टेट में पार्टिकल्स सबसे ज़्यादा गति करते हैं, सबसे ज़्यादा गतिशील होते हैं, तो उनकी गतिज ऊर्जा उस टाइम पर तीनों स्टेट में से सबसे ज़्यादा होती है, यानी कि उनके पास मैक्सिमम उस टाइम पर एनर्जी होती है in form of kinetic energy. अब जिसके पास एनर्जी है वो वर्क भी कर सकता है, ठीक है। इसीलिए यहाँ पर ये बताया है कि when chemical reactions involve production of gases and these gas can do mechanical work. और यहाँ हम जो मैकेनिकल वर्क की बात करेंगे वो हम बात करेंगे प्रेशर वॉल्यूम वर्क। वो क्या है वो अब हम डिटेल में इसको देखते हैं बाय एग्जाम्पल। ये मान लीजिए आपके पास एक कंटेनर है, ये हमारे पास एक कंटेनर है, ठीक है, इसके ऊपर ये पिस्टन लगा हुआ है। अब इसके अंदर कंटेनर के अंदर जो गैस फील्ड है उसका वॉल्यूम है वी आई। वी आई क्यों लिखा है मैंने? क्योंकि ये इसका इनिशियल वॉल्यूम है गैस का। अगर कोई चेंज होता है वॉल्यूम में तो वॉल्यूम चेंज हो जाएगा, तो इसलिए जो पहले वाला वॉल्यूम है, स्टार्टिंग का वॉल्यूम है, वो हमें नोट करना पड़ेगा और वो है we initial, मतलब कि प्रारंभिक वॉल्यूम, ठीक है। तो ये है वॉल्यूम गैस का। और जो गैस का प्रेशर है वो उसको हम लिख रहे हैं पी इंटरनल। पी प्रेशर को हम पी से लिखते हैं और I N हमने लिखा है इंटरनल के लिए। इंटरनल मतलब इस कंटेनर के अंदर जो गैस भरी हुई है उसका ये प्रेशर है पी इंटरनल, ठीक है। इसके बाद आप देखो कि एक्सटर्नल प्रेशर भी हमें दिया हुआ है, यानी कि बाहर का। आपने एक पिचकारी ली हुई है, पिचकारी के अंदर जो पानी भरा हुआ है या जो उसके अंदर हवा भरी हुई है उसका कुछ ना कुछ प्रेशर होगा। जब हम गैस की बात कर रहे हैं यहाँ पर तो हम ये मानते हैं कि पिचकारी के अंदर हवा भरी हुई है, ठीक है। आपने उसको पिस्टन को पीछे की तरफ खींचा तो हवा उसके अंदर भर जाती है, तो अंदर जो हवा भरी हुई है उसका कुछ प्रेशर है और वो है पी इंटरनल, ठीक है। लेकिन बाहर एटमॉस्फेयर का भी तो कुछ प्रेशर है, वायु दाब भी तो कुछ है ना, और वो है पी एक्सटर्नल। एक्सटर्नल मतलब बाहर का प्रेशर, ठीक है। अब हम ये मान लेते हैं कि जो पी एक्सटर्नल है वो पी इंटरनल से ज़्यादा है, एटमॉस्फेयर का प्रेशर गैस के प्रेशर से ज़्यादा है, तो क्या होगा, जो ये एटमॉस्फेयर है वो इस पिस्टन के ऊपर दबाव डालेगा, ठीक है। सिंपल सी बात है, अगर बाहर प्रेशर ज़्यादा है तो वो इस पिस्टन के ऊपर दबाव डालेगा, वो प्रेशर पिस्टन के ऊपर पड़ेगा। और ये जो पिस्टन है ना ये फ्रिक्शनलेस है, मतलब इसमें घर्षण रहित है, ये इसमें घर्षण नहीं है, ये आसानी से पिस्टन ऊपर नीचे मूव कर सकता है, ठीक है। जैसे आपकी जो पिचकारी होती है ना, पिचकारी अपने आप से उसका पिस्टन ऊपर नीचे नहीं हो सकता, आप उसको खींचते हो या दबाते हो, है ना, वो फ्रिक्शनलेस नहीं होता है। लेकिन यहाँ जो हमारा पिस्टन है वो फ्रिक्शनलेस है, वो अपने आप ही अगर अंदर से जो गैस भरी हुई है उसने प्रेशर डाला तो पिस्टन अपने आप बाहर की तरफ मूव करेगा आपके हाथ लगाए बिना, और अगर बाहर एटमॉस्फेयर का प्रेशर ज़्यादा है तो वो एटमॉस्फेयर का प्रेशर पिस्टन को अंदर की तरफ पुश करेगा, हमें हाथ लगाने की वहाँ ज़रूरत नहीं है। तो ये जो फ्रिक्शनलेस पिस्टन है, जब एक्सटर्नल प्रेशर ज़्यादा हो जाता है इंटरनल प्रेशर से तो पिस्टन के ऊपर एक प्रेशर होता है और उसके कारण पिस्टन अंदर की तरफ मूव करता है। तो आप देखो कि पहले जो पिस्टन है वो यहाँ पर था, अब पिस्टन मूव करके यहाँ पर आ गया। ये इसकी इनिशियल स्टेट थी पिस्टन की और ये इसकी फाइनल स्टेट है। तो हम देख रहे हैं कि पिस्टन ने कितनी लेंथ कवर की, कितनी लेंथ वो मूव किया उसने, और उसको हम लिख रहे हैं एल से। ठीक है, एल क्या है? एल है पिस्टन ने जब एक्सटर्नल प्रेशर इंटरनल प्रेशर से ज़्यादा था तो पिस्टन इतनी लेंथ मूव कर गया जिसको कि हमने एल से लिखा है। और उसके कारण क्या हुआ, पिस्टन अंदर आ गया तो वॉल्यूम गैस का कम हो गया। सिंपल सी बात है, आप देख रहे हो कि पहले वॉल्यूम ये है सारा, अब वॉल्यूम इतना रह गया, लेकिन हमें कम या ज़्यादा नहीं बताना, हमें सिर्फ ये देखना है कि वॉल्यूम अब चेंज हो गया है और ये है फाइनल वॉल्यूम। ठीक है, एक ही बार प्रेशर बहुत ज़्यादा हो गया और इसलिए पिस्टन मूव करके यहाँ पर पहुँच गया और इस टाइम पर जो वॉल्यूम है गैस का वो है फाइनल वॉल्यूम, उसको हमने वी एफ से लिख दिया। ठीक है, अब ये जो पिस्टन है, पिस्टन का क्रॉस सेक्शन एरिया है। जैसे आप जानते हो कि एक सिलेंडर है, मैथ में आप पढ़ते हो कि कोई भी एक सिलेंडर होता है, ठीक है, तो उसका ये वाला जो एरिया होता है नीचे का, ये जो पार्ट होता है ये सर्कुलर होता है, ठीक है, और इस सर्कुलर पाथ का कुछ एरिया होता है, तो वो होता है एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। ठीक है, और सर्कल का एरिया जो है, कोई भी है, सर्कल है या कुछ भी है, एरिया के लिए हम क्या लिख देते हैं, ए लिख देते हैं। तो इस पिस्टन का या फिर इस कंटेनर का एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन है ए। ठीक है, तो अब हम ये थोड़ा सा इसको वर्ड्स में मैंने लिखा है, let a container is taken with one mole of an ideal gas. इसके अंदर जो गैस है वो आइडल गैस है और उसका वन मोल हमने लिया है, ठीक है, और उसका प्रेशर है पी इंटरनल, उसमें एक फ्रिक्शनलेस पिस्टन लगाया गया है। तो जो मैंने आपको समझाया है वो सारा यहाँ पर आप नोट डाउन भी कर सकते हो अगर आपने साथ साथ नहीं किया है तो। Volume of gas, initial volume V I, when external pressure is greater than internal pressure, Piston will move inward, वो अंदर की तरफ मूव करेगा। और ये नहीं है कि मूव करता ही रहेगा, ये बात मैं बताना आपको भूल गई। पिस्टन तब तक मूव करेगा जब तक कि बाहर का प्रेशर और अंदर का प्रेशर सेम नहीं हो जाते, ठीक है। ये नहीं कि पिस्टन मूव करता ही जाएगा करता ही जाएगा। मैंने आपको बताया कि जब एक्सटर्नल प्रेशर इंटरनल प्रेशर से ज़्यादा है तो पिस्टन अंदर मूव करेगा, ठीक है। तो जब पिस्टन अंदर मूव कर रहा है तो अंदर का प्रेशर भी बढ़ता जा रहा है धीरे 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 करके, और जब वो इतना बढ़ जाएगा कि वो बाहर के प्रेशर जितना हो गया तो एक इक्विलिब्रियम आ जाएगा। बाहर का प्रेशर और अंदर का प्रेशर दोनों एक दूसरे को बराबर धक्का लगाएँगे और पिस्टन जो है वो उसी जगह पर रुक जाएगा और वो मूव नहीं करेगा <clears throat> ना तो अंदर की साइड ना ही बाहर की साइड। तो पिस्टन अंदर की तरफ मूव कर रहा है till the pressure of gas inside the container become equal to P external, ठीक है। तो हमने जैसे मैंने आपको बताया distance moved by piston is equal to L और area of cross section of piston is A, ठीक है। फाइनल वॉल्यूम क्या हो गया गैस का, वी एफ। तो चेंज इन वॉल्यूम, चेंज जब बड़ा होता है ना, आप देख रहे हो कि कोई चीज़ जो है ना वो चेंज हो रही है, लेकिन अगर बहुत थोड़ा थोड़ा चेंज हो रही है, बहुत ही ज़्यादा थोड़ा थोड़ा कि उसको नोट करना भी मुश्किल हो रहा है, तो उस चेंज को ना हम ऐसे लिखते हैं डी लगाकर आगे, ठीक है। ये मैथ मैथमेटिकल टर्म है एक डिफ्रेंशिएशन, ठीक है, तो जो कि आप ट्वेल्थ में पढ़ोगे। अगर मैं डी वी लिख रही हूँ इसका मतलब है कि जो वॉल्यूम में चेंज हुआ है ना वो बहुत ही छोटा छोटा चेंज है। लेकिन अगर मैं इसको डी वी ना लिखकर डेल्टा we लिख रही हूँ इसका मतलब है कि वो चेंज काफ़ी मतलब नोट किया जा सकता है ईजिली। तो चेंज इन वॉल्यूम क्या हुआ, final volume minus initial volume, ठीक है। और वॉल्यूम क्या होता है, अगर ये हमारा जो सिलेंडर है, जो हमारा जो कंटेनर है वो सिलेंडर की शेप में है। सिलेंडर का वॉल्यूम क्या होता है, सिलेंडर के वॉल्यूम का फॉर्मूला आपको आता होगा, वो होता है pi R square multiply H. यहाँ एच क्या है, एच है हाइट, और पाई आर स्क्वायर क्या है, वो है उस सर्कल का यानी कि क्रॉस सेक्शन का एरिया। हाइट को हमने यहाँ पर एच को एल से रिप्लेस कर दिया और पाई आर स्क्वायर को ए से रिप्लेस कर दिया, तो हमारे पास आ गया delta V is equal to A multiply L, ठीक है। वैसे भी अगर आप एरिया किसी क्यूब का लिखते हो, घन का लिखते हो, तो वो होता है length into breadth into height, और लेंथ और ब्रेड्थ को मल्टीप्लाई करते हैं तो एरिया होता है, और एरिया को हाइट से मल्टीप्लाई कर दिया तो क्या हो गया, वॉल्यूम, ठीक है। तो यहाँ change in volume is equal to A into L. यहाँ पर हमें थोड़ा सा मैथ और फिजिक्स यहाँ पर साथ साथ लगाना पड़ेगा।
पहले आपको ये ध्यान रखना कि हमें यहाँ से चाहिए क्या। हम क्या कर रहे हैं, हम देख रहे हैं कि Work, Work किस तरह से इंटरनल एनर्जी को चेंज करता है, हम ये देख रहे हैं ना। तो हमें जो मैं वॉल्यूम लेकर चल रही हूँ, ठीक है, तो Work तक हम कैसे पहुँचेंगे, यहाँ से आपको ये देखना है, अपने आप थोड़ा सा, अ, माइंड को घुमाना है कि किस तरह से हम वॉल्यूम से Work तक पहुँचेंगे, ठीक है। तो आप पीछे से भी शुरू कर सकते हो कि जो Work है हमारे पास यहाँ क्या-क्या टर्म्स हैं, हमारे पास यहाँ टर्म है, अ, वॉल्यूम है, हमारे पास प्रेशर है, ठीक है। तो Work क्या होता है, Work होता है फोर्स मल्टीप्लाई डिस्टेंस, आपने नाइन्थ में अच्छे से पढ़ा हुआ है, ठीक है। तो मैं आपको ना थोड़ा पीछे से हिंट देती हूँ। Work is equal to होता है फोर्स मल्टीप्लाई डिस्टेंस, और यहाँ डिस्टेंस कितनी है, एल है। फोर्स ये तो आ गया हमारे पास है, Work के लिए हमें फोर्स और लेंथ चाहिए, लेंथ हमारे पास है। फोर्स क्या होता है, फोर्स को आप प्रेशर से रिलेट कर सकते हो, प्रेशर होता है फोर्स बाय एरिया, है ना। तो हमारे पास प्रेशर और एरिया दोनों ही हैं, तो इसलिए मैंने यहाँ से, अ, चेंज इन वॉल्यूम को, आप ये सोचोगे कि चेंज इन वॉल्यूम जो है उसको ए इंटू एल से क्यों दिखाया, वो सिर्फ इसलिए दिखाया ताकि हम Work तक पहुँच सकें। तो उसके बाद आप देखिए pressure is equal to force multi force divide by area, force per unit area क्या होता है, प्रेशर होता है, और फोर्स हम यहाँ से फाइंड कर सकते हैं, force is equal to pressure multiply area. और ये प्रेशर कौन सा प्रेशर है, एक्सटर्नल प्रेशर है। Work is done on the system by surrounding, आप देख रहे हो कि सिस्टम पर Work हो रहा है, पिस्टन जो है वो अंदर की तरफ मूव कर रहा है, जो प्रेशर है वो बाहर वाला प्रेशर ज़्यादा है, इसलिए बाहर से प्रेशर सिस्टम पर लग रहा है। तो Work कहाँ हो रहा है, सिस्टम पर हो रहा है, सराउंडिंग्स के द्वारा। अगर पिस्टन बाहर की तरफ मूव करता ना तो सिस्टम Work कर रहा था, सिस्टम ऑन सराउंडिंग, लेकिन मतलब या हम कह सकते हैं work was done by system अगर पिस्टन बाहर मूव करता है, लेकिन पिस्टन अंदर मूव कर रहा है तो यहाँ पर work is done on system, ठीक है। तो Work क्या है, Work is equal to force into distance. जैसे मैंने बैक पीछे से स्टार्ट किया था, तो हमने यहाँ पर सारी वैल्यूज पुट कर देनी है। फोर्स है प्रेशर इंटू एरिया, डिस्टेंस है एल, तो इसको हम लिख सकते हैं P external into A into L. और ए इंटू एल हमारा क्या है, ए इंटू एल है हमारा डेल्टा we, ठीक है। तो ये हमारे पास आ गया from equation one, W is equal to P external into minus delta V. क्यों लिखा मैंने माइनस, इसलिए लिखा, अभी मैंने आपको बताया कि जो Work है यहाँ पर, work is done on system, और जब Work सिस्टम पर होता है तो वो क्या होता है, पॉजिटिव। आप हमने पढ़ा है लास्ट वीडियो में कि when work is, ये मैंने आपको हीट और Work दोनों की रिलेशन बताई थी कि जो Work है वो पॉजिटिव कब होता है, Work पॉजिटिव होता है when work is done on system.
ठीक है, तो पॉजिटिव होना चाहिए ये। और Work पॉजिटिव कब होगा? अब आप देखो कि हमारा जो Work का फॉर्मूला है ना वो है P external into delta V, है ना। और डेल्टा we क्या है? V final minus V initial. आपने अभी देखा कि जो we final है, V final is less than V inter initial. पहले वॉल्यूम ज़्यादा था, बाद में कम हो गया, ठीक है। तो इसकी वैल्यू क्या आएगी? इसकी वैल्यू आएगी नेगेटिव में, V final minus V internal, यानी कि डेल्टा we किसमें आएगा? नेगेटिव में आएगा। और अगर ये नेगेटिव में आ गया तो Work जो है वो भी नेगेटिव में हो जाएगा। लेकिन क्योंकि work is done on system, ये पॉजिटिव होना चाहिए, और इसको पॉजिटिव बनाने के लिए डेल्टा we के साथ पहले से ही नेगेटिव लगा दिया ताकि नेगेटिव इंटू नेगेटिव पॉजिटिव हो जाए। आप इसको यहाँ से देखो, negative sign is used to obtain positive work as when one की work is done on the system it is positive. ठीक है, W is equal to, तो ये पॉजिटिव होना चाहिए ना। यहाँ पर ये मैंने जो अभी आपको समझाया वही यहाँ लिखा भी हुआ है, delta V is V F minus V I, और क्योंकि वी एफ वी आई से कम है इसलिए ये नेगेटिव होगा। तो अगर ये इसका आंसर नेगेटिव, ये हमने नहीं लगाया मान लो, अगर इसका आंसर नेगेटिव में आता है तो Work नेगेटिव हो जाएगा, लेकिन हमारा Work क्या होना चाहिए? पॉजिटिव। इसलिए पहले से ही हमने माइनस डेल्टा we लगा दिया ताकि डेल्टा we तो नेगेटिव है ही, उसका नेगेटिव और ये नेगेटिव एक दूसरे को काट दें और हमारा Work पॉजिटिव आ जाए। ठीक है, ये यहाँ पर आपको समझाया है मैंने। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया कि जो पी एक्सटर्नल है वो पी इंटरनल से काफ़ी ज़्यादा है, इसलिए पिस्टन एकदम से अंदर मूव कर जाता है, धीरे चलते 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 वो आकर रुक जाता है। ठीक है, तो इसलिए जो वॉल्यूम में जो चेंज आया वो चेंज हम आसानी से देख सकते थे, और जो लेंथ जो पिस्टन ने मूव की वो लेंथ भी हम आसानी से नोट कर सकते हैं। लेकिन अगर जो बाहर का प्रेशर है वो धीरे-धीरे बढ़ रहा है, ठीक है, बाहर का प्रेशर यानी कि एक्सटर्नल प्रेशर जो है वो धीरे-धीरे बढ़ रहा, बढ़ रहा है। ऐसा है कि जो एक्सटर्नल प्रेशर है वो इंटरनल प्रेशर से ज़्यादा तो है लेकिन बहुत थोड़ा सा ज़्यादा है, तो पिस्टन जो है वो थोड़ा सा मूव किया, रुक गया, फिर बाहर का प्रेशर फिर थोड़ा सा बढ़ गया तो पिस्टन और थोड़ा सा अंदर जाएगा, फिर और बढ़ गया थोड़ा सा और अंदर जाएगा, तो पिस्टन धीरे धीरे अंदर आएगा, रुक जाएगा, फिर अंदर आएगा, फिर रुक जाएगा। ठीक है, तो इसके लिए हम क्या दिखाते हैं कि pressure change in very small steps, थोड़ा थोड़ा चेंज हो रहा है, अगर कि हर बार चेंज तो हो रहा है लेकिन हर बार external pressure is more than internal pressure. ठीक है, चाहे छोटा छोटा अमाउंट से है लेकिन एक्सटर्नल प्रेशर हर बार इंटरनल प्रेशर से ज़्यादा है।
तो हम W को इस तरह से फाइंड करेंगे। जब प्रेशर में जो डिफरेंस है वो बहुत ज़्यादा है तो हमने लिखा W is equal to minus P external into delta V, ये लिखा हमने। लेकिन जब प्रेशर में चेंज धीरे धीरे हो रहा है तो ये वॉल्यूम में चेंज भी धीरे धीरे होगा, तो इसके लिए हमने लिख दिया डी वी. और इसका हम कैसे फाइंड करेंगे, टोटल जो चेंज होगा, टोटल चेंज फाइंड करेंगे हम इस तरह से। इसको बोलते हैं इंटीग्रेशन। ये जो मार्क है इंटीग्रेशन का मार्क है ये, और इसमें इनिशियल वॉल्यूम से फाइनल वॉल्यूम तक, जैसे वॉल्यूम धीरे धीरे बढ़ रहा है, ठीक है, जो स्टार्टिंग का वॉल्यूम था वो था इनिशियल वॉल्यूम, और जो लास्ट में जाकर वॉल्यूम होगा वो है फाइनल वॉल्यूम। तो अब हम छोटे छोटे जो स्टेप्स थे उनको ऐड करें, उसके लिए ये एक इस ये मेथड होता है इंटीग्रेशन का, ठीक है, ये सम है एक तरह से, सभी चेंजेस को ये ऐड करेगा, ठीक है। तो उसको हम लिखेंगे, यही हमने लिखा, दोबारा से आपको बताती हूँ कि हमने लिखा W is equal to minus P external into D V, क्योंकि जो चेंज हो रहा है वो बहुत कम है। तो अब हम टोटल कैसे निकालें, ये तो एक बार का है, लेकिन हमें स्टार्टिंग से इनिशियल वॉल्यूम से फाइनल वॉल्यूम तक देखना है कि work हुआ कितना, तो हम इसका इंटीग्रेशन करते हैं इनिशियल वॉल्यूम से फाइनल वॉल्यूम तक, ठीक है। तो हम इस तरह से करते हैं। और यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, रखनी है बात कि प्रेशर जो है वो बहुत स्मॉल अमाउंट में चेंज हो रहा है, इसीलिए जो वॉल्यूम का चेंज है उसको हम डी वी से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। और पी एक्सटर्नल कितना है, P external is equal to P internal plus D P. D P का मतलब है स्मॉल चेंज इन प्रेशर, ठीक है। जो पी एक्सटर्नल है वो पी इंटरनल से बहुत ही थोड़ा सा ज़्यादा है। अगर ये तो था कि कंप्रेशन हो रहा है, मतलब कि कंप्रेशन मतलब दब रहा है, पिस्टन अंदर की तरफ आ रहा है, लेकिन अगर अंदर का प्रेशर ज़्यादा होता, इंटरनल प्रेशर ज़्यादा होता और एक्सटर्नल प्रेशर कम होता तो क्या होता, तो एक्सपेंशन होता, पिस्टन फैलता, जो गैस है वो फैलती, पिस्टन ऊपर की तरफ जाता। अभी क्या है, गैस दब रही है, गैस का वॉल्यूम पहले ज़्यादा था, धीरे धीरे कम हो रहा है, यानी कि गैस दब रही है। लेकिन अगर पिस्टन बाहर की तरफ मूव करता तो गैस फैलती, यानी कि एक्सपेंड करती, उस केस में एक्सपेंशन होता, ठीक है। और एक्सपेंशन कब होता, जब इंटरनल प्रेशर एक्सटर्नल प्रेशर से ज़्यादा होता, ठीक है। तो पिस्टन बाहर की तरफ मूव करेगा, तब हम लिखेंगे P external is equal to P internal minus D P.
एक्सटर्नल प्रेशर इंटरनल प्रेशर से कम है, लेकिन बहुत थोड़ा कम है। तो इसलिए दोनों को अगर हम मिलाकर लिखें, कोई प्रोसेस है जो रिवर्सिबल है, रिवर्सिबल मतलब आपने हिंदी में किया होगा उत्क्रमित, जो परिवर्तन होते हैं, मतलब कि एक बार चेंज हो गया लेकिन बाद में चेंज वापस पिछली दिशा में चला जाता है। ठीक है, जैसे कि पानी जो है वो भाप बन गया, भाप बनने के बाद वो वापस पानी में बदल गया, तो ये रिवर्सिबल चेंजेस होते हैं ना। तो अगर कोई भी ऐसा चेंज हो रहा है कि जो रिवर्सिबल है, एक बार प्रेशर बढ़ रहा है एक बार कम हो रहा है, तो हम उसके लिए जो प्रेशर है उसको इस तरह से दिखाएंगे, P external is equal to P internal plus minus D P. ठीक है, अगर कंप्रेशन हो रहा है तो प्लस हो जाएगा ये, और अगर रिवर्सिबल में जा रहा है तो माइनस हो जाएगा, यानी कि एक्सपेंशन हो रहा है तो। ठीक है, ऐसे प्रोसेसेस को रिवर्सिबल प्रोसेसेस कहते हैं। Problems related to work can be solved if we take internal pressure. लेकिन अगर हम एक्सटर्नल प्रेशर की जगह इंटरनल प्रेशर ले लें तो Work से रिलेटेड प्रॉब्लम्स को आसानी से सोल्व किया जा सकता है। तो रिवर्सिबल तो हम इसको जो है ना अब इंटरनल प्रेशर की टर्म्स में चेंज कर रहे हैं। ठीक है, जो हमारा अभी तक हम जो फॉर्मूला देख रहे थे वो था W is equal to, वो इस तरह से था जिसमें कि पी एक्सटर्नल आ रहा था। लेकिन अब हम जो है ना इस फॉर्मूले को, Work का जो फॉर्मूला है उसको हम इंटरनल प्रेशर की टर्म्स में लेकर जा रहे हैं। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, उसके लिए हमें पी एक्सटर्नल की जगह पर हमें ये लिखना पड़ेगा। ठीक है, तो हम ये लिख देते हैं यहाँ पर अंडर रिवर्सिबल कंडीशंस, तो हमने Work को भी लिख दिया reversible is equal to minus P external into D V. ठीक है, और पी एक्सटर्नल को जैसे मैंने बताया हमने रिप्लेस कर दिया P internal plus minus D P. अब क्योंकि जो डी पी है वो बहुत कम है, बहुत बहुत कम है, ठीक है, जो इंटर्न, क्योंकि मैं कह रही हूँ कि प्रेशर बहुत धीरे धीरे चेंज हो रहा है, कम हो रहा है या ज़्यादा हो रहा है, बहुत धीरे धीरे, कि हम उसको मेज़र नहीं कर पाते हैं, उसको देख नहीं पाते हैं कि कितना हुआ। ठीक है, तो D P is very very small than internal pressure. Internal pressure plus अगर हम लिख रहे हैं डी पी, तो ये डी पी बहुत कम है, तो इतना कम है कि पी के सामने इसकी वैल्यू ज़ीरो के बराबर है लगभग। ठीक है, तो हम इसको इग्नोर कर देते हैं, हम इसको हटा ही देते हैं। अगर ये टर्म जो हम इसमें ऐड कर रहे हैं इससे बहुत छोटी है कि इसमें ऐड करने के बाद भी इसमें कोई, जैसे आप वन है, वन में अगर आप point zero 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 one add कर रहे हो तो भी आप उसको वन ही मानोगे ना, one point zero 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 one, तो आप कहोगे वन ही तो हुआ ये, तो उसी तरह से है बिल्कुल ये। तो हम इस डी पी को इग्नोर कर देते हैं और हमारे पास आ जाता है ये P internal plus D P is approximately equal to internal pressure.
या सिंपली हम अब इसको पी भी लिख सकते हैं। तो ये हमारा बन गया W reversible is equal to minus P internal या P into D V. और अगर हमारे पास एन मोल हैं आइडल गैस के तो हम जानते हैं कि P V is equal to N R T, ideal gas equation है। और यहाँ से हम प्रेशर फाइंड कर सकते हैं N R T by V, और इसकी वैल्यू हम पुट करते हैं इसके अंदर, क्योंकि डी वी तो चेंज है। अगर आप, मैं कह रही हूँ कि P V is equal to N R T, आप ये सोच रहे हो कि हम पी वी ही क्यों नहीं लिख देते एन आर टी के इक्वल, क्यों? क्योंकि ये डी वी है, ये चेंज इन वॉल्यूम है, तो हम ये और ये है पी मल्टीप्लाई we, तो हम पी की वैल्यू यहाँ से फाइंड करके इसमें पुट कर देते हैं। ठीक है, तो हमने वही किया, पी की वैल्यू हमने यहाँ पुट कर दी, तो हमारे पास आ गया W reversible is equal to minus N R T by V, जो कि पी की जगह पर आ गया, इंटू डी वी। ठीक है, और सम, जो हम इसका इंटीग्रेशन कर रहे हैं वो कर रहे हैं we initial से फाइनल वॉल्यूम तक। अब ये दोनों जो सेम टर्म्स है ना उनको हम इकट्ठा कर लेते हैं, D V by V. N R T जो है ये कांस्टेंट है, क्योंकि जो हमारा ये प्रोसेस चल रहा है वो कांस्टेंट टेम्परेचर पर चल रहा है, कांस्टेंट का इंटीग्रेशन नहीं होता कभी भी, तो इसलिए ये इंटीग्रेशन से बाहर आ जाएगा। ये थोड़ा मैथमेटिकल टर्म्स हैं, तो अगर आपको इंटीग्रेशन या डिफ्रेंशिएशन तो आपका ट्वेल्थ में ही आता है, अगर आप इसको थोड़ा बहुत आ, अपने मैथ्स के टीचर से समझ सकते हो तो बहुत अच्छा रहेगा, आ, आपको ईजिली ये समझ आ जाएगा। तो ये वी एन आर टी जो है वो कांस्टेंट है, इसलिए इसका इंटीग्रेशन नहीं होता, इसको हम इस तरह से लिख देते हैं, एन आर टी माइनस के साथ बाहर आ जाएगा एन आर टी और अंदर रह गया डी वी बाई we, और इसका इंटीग्रेशन होगा तो हमारे पास आ जाएगा natural log of V final by V initial, क्योंकि यहाँ पर नीचे था we initial और ऊपर था we final, तो पहले ऊपर वाली टर्म आती है फिर नीचे वाली टर्म आती है। ठीक है, डी वी बाई we का जो इंटीग्रेशन होगा वो होगा natural log of L N, मतलब नेचुरल लॉग, लॉगरिथम जानते होगे आप, natural log of V F by V I. लेकिन नेचुरल लॉग निकालने के लिए हमारे पास टेबल नहीं होती है कि हम कहाँ से नेचुरल लॉग पता करें किसी नंबर का। जब आप V F by V I को सोल्व करोगे तो नेचुरल लॉग की टेबल नहीं होती है, लॉगरिथम की टेबल होती है। तो लॉगरिथम, नेचुरल लॉग को लॉगरिथम में चेंज करने के लिए क्या करते हैं, 2.303 से मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो नेचुरल लॉग कन्वर्ट हो जाता है लॉग में।
ठीक है, तो ये हमारा बन गया minus two point three zero three N R T log of V F by V I. ठीक है, तो ये रिवर्सिबल प्रोसेस की एक डेफिनेशन है जो आपको समझनी ज़रूरी है। अब तक आपने पढ़ा ज़रूर होगा, सुना भी होगा रिवर्सिबल प्रोसेसेस क्या होते हैं, आ, लेकिन आपको सबसे पहले ये जो हमारा फाइनल जो एक आ, हमें ये मिला है इसकी relation reversible work work for reversible process और final volume and initial volume में, ये आपको ध्यान रखनी है। और अच्छा यही रहेगा, अच्छा नहीं बहुत अच्छा रहेगा अगर आप इसको पेपर नोटबुक पर सोल्व करते हैं, अपने आप से इस पूरे को सोल्व करते हैं, डिराइव करते हैं ये फॉर्मूला, तभी आपको ये याद रहेगा। अदरवाइज़ आपको दो दिन के बाद आप पढ़ोगे तो आपको लगेगा कि आपने तो कभी पढ़ा ही नहीं। इसलिए अच्छा ये है कि आप साथ साथ नोटबुक के पे नोट तो करें ही करें, लेकिन करने के बाद उसको दोबारा से बिना देखे अपने आप से भी ज़रूर करें। तो रिवर्सिबल प्रोसेसेस की मैं आपको बता रही थी कि डेफिनेशन जो है वो क्या है, एग्जैक्ट डेफिनेशन। ये नहीं होता है कि बस वो प्रोसेस जो कि बैकवर्ड डायरेक्शन में भी हो सकते हैं वो रिवर्सिबल प्रोसेस है, ऐसा नहीं है। इसकी डेफिनेशन जो है वो बहुत ही एक एक्सटेंडेड डेफिनेशन है, इसका मीनिंग जो है वो बहुत बड़ा है, बहुत एक मतलब कि बड़ी टर्म है एक तरह से। ये क्या है, ए प्रोसेस और चेंज। कोई भी प्रोसेस या कोई भी चेंज जो है उसको हम रिवर्सिबल कहते हैं अगर a change is brought out in such a way that process could at any moment be reversed by an infinitesimal change. मतलब अगर वो चेंज जो है इस तरह से हो रहा है कि थोड़ा सा चेंज करके ना कंडीशंस में हम उसको रिवर्स में लेकर जा सकते हैं। कोई भी प्रोसेस रिवर्सिबल तब कहा जाता है अगर उसमें कोई छोटा सा चेंज करके किसी भी टाइम पर थोड़ा सा चेंज करके by an infinite finitesimal change, यानी कि बहुत छोटा चेंज करके हम उस प्रोसेस को रिवर्स कर सकते हैं। ठीक है, ये है रिवर्सिबल प्रोसेस की डेफिनेशन। इसके बारे में थोड़ा सा और बताया गया है कि रिवर्सिबल प्रोसेस जो है that proceed infinitely slowly, वो बहुत ही धीरे धीरे चलता है reversible process by a series of equilibrium. जैसे मैंने आपको बताया था कि pressure, external pressure internal pressure से ज़्यादा हुआ तो पिस्टन पहले यहाँ था तो वो यहाँ जाकर रुक गया, ठीक है, फिर बाहर का फिर ज़्यादा हुआ प्रेशर, फिर पिस्टन थोड़ा सा और अंदर चला गया लेकिन फिर रुक गया। ये जब रुकता है ना पिस्टन, उस टाइम पर जो स्टेट होती है वो होती है इक्विलिब्रियम। इक्विलिब्रियम मतलब कि बाहर का प्रेशर और अंदर का प्रेशर दोनों इक्वल हो गए।
ठीक है, लेकिन फिर बाहर का प्रेशर बढ़ गया, फिर पिस्टन अंदर की तरफ मूव करेगा, लेकिन तब तक मूव करेगा जब तक बाहर और अंदर का प्रेशर इक्वल नहीं हो जाता, फिर वो रुक जाएगा। फिर बाहर का प्रेशर ज़्यादा हो गया, मतलब इस तरह से ये धीरे धीरे करके चलेगा। जो रिवर्सिबल प्रोसेस है वो इनफाइनाइटली स्लोली चलेगा by a series of equilibrium states such that system and surroundings, यानी कि हमारा जो एक्सटर्नल प्रेशर और internal pressure are always in near equilibrium with each other, वो हमेशा एक दूसरे के साथ लगभग इक्विलिब्रियम में रहते हैं। और जो प्रोसेस इस तरह से रिवर्स नहीं किए जा सकते उनको इरिवर्सिबल प्रोसेसेस कहते हैं। ठीक है, <coughs> ये एक ग्राफ है, इस ग्राफ में आप देखिए, ये ग्राफ है वॉल्यूम और प्रेशर में। ठीक है, तो इसके नीचे जो बताया है आप ये देखो पी वी प्लॉट, यानी कि प्रेशर और वॉल्यूम में है ये graph. When pressure is not constant, pressure जो है वो धीरे धीरे चेंज हो रहा है। आप देखो इधर ये प्रेशर है ना, प्रेशर धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है, प्रेशर इंक्रीज हो रहा है। अगर प्रेशर इंक्रीज हो गया तो वॉल्यूम भी चेंज हो गया। ठीक है, प्रेशर बढ़ता है तो वॉल्यूम कम होता है। आपने देखा अभी बाहर प्रेशर बढ़ता है तो वो गैस पिस्टन अंदर मूव कर जाता है, वॉल्यूम कम हो जाता है। ठीक है, pressure is not constant and changes in infinite steps. और जो चेंज हो रहा है ना प्रेशर में, वो धीरे धीरे हो रहा है, छोटे छोटे कई सारे स्टेप्स में हो रहा है। During compression from initial volume to final volume, initial volume से फाइनल वॉल्यूम तक जाते जाते प्रेशर बहुत धीरे धीरे कई बार चेंज होता है, कई स्टेप्स में चेंज होता है। उस टाइम पर अगर आप फाइंड करना चाहते हो कि गैस पर कितना वर्क हुआ, work done on the gas, तो वो हम इस नीचे के एरिया से, जिसको कि शेडेड एरिया ही कह रहे हैं, इससे फाइंड कर सकते हैं। अगर आपने ये एरिया फाइंड कर लिया तो आपने जब ये चेंज हो रहा है ना, तो टोटल वर्क सिस्टम पर कितना हुआ है वो आप फाइंड कर सकते हैं, जो कि पॉजिटिव होगा। ठीक है, इसके बाद जो नेक्स्ट टर्म है वो है Free Expansion. Free Expansion क्या है? Free Expansion मतलब कि पिस्टन जो है ना वो मूव करता ही जा रहा है, करता ही जा रहा है। ठीक है, उस टाइम पर क्या होगा, उस टाइम पर जो है वैक्यूम में होता है ऐसा। वैक्यूम में क्या होता है, वैक्यूम में कुछ भी नहीं होता, मतलब कि कोई मीडियम नहीं होता, ना ही गैस ना सॉलिड ना लिक्विड। तो वहाँ पर जो एक्सटर्नल प्रेशर है वो ज़ीरो होता है। जब कोई पार्टिकल ही नहीं है तो प्रेशर किसका होगा, एक्सटर्नल प्रेशर ज़ीरो है। उस टाइम पर जो गैस में एक्सपेंशन होगी उसको Free Expansion कहते हैं। मतलब वहाँ पर किसी भी तरह का प्रेशर नहीं है उस पर, वो एक्सपेंड कर रही है तो अपने आप एक्सपेंड कर रही है। ठीक है, और क्योंकि बाहर तो प्रेशर है ही नहीं, लेकिन जो अंदर गैस है उसका तो कुछ प्रेशर है ना, तो इंटरनल प्रेशर ज़्यादा है बाहर के प्रेशर से, ठीक है। तो गैस जो है पिस्टन ऊपर की तरफ मूव करेगा बाहर की तरफ, और गैस एक्सपेंड होती चली जाएगी, और इसको Free Expansion कहते हैं हम, ठीक है। और तो ऐसे केस में, आइडल गैस के लिए हम बात कर रहे हैं, जब W is equal to zero, sorry ऐसे केस में W ज़ीरो हो जाता है, no work is done whether the process is reversible और इरिवर्सिबल। ऐसे केस में, ये उस केस की बात हो रही है एक आइडल गैस के लिए, जब Work ज़ीरो है तो जो प्रोसेस है चाहे रिवर्सिबल हो चाहे इरिवर्सिबल हो, अगर Free Expansion आइडल गैस का हो रहा है तो work done will be zero, ठीक है। फॉर इक्वेशन ऑफ फर्स्ट, जो फर्स्ट लॉ ऑफ Thermodynamics की हमने इक्वेशन की थी, delta U is equal to Q plus W, यहाँ पर हम, हमें पता चल गया कि जो W है that is equal to P external into delta V, तो हम ये वैल्यू पुट कर देते हैं इस इक्वेशन में और हमारी ये बन जाती है delta U is equal to Q minus P external into delta V. लेकिन अगर वॉल्यूम भी कांस्टेंट हो जाता है, वॉल्यूम कांस्टेंट है यानी कि वॉल्यूम चेंज ही नहीं हो रहा, तो जो वी एफ है वो वी आई है, दोनों इक्वल ही हैं क्योंकि चेंज ही नहीं हुआ, दोनों इक्वल है तो क्या आ जाएगा डेल्टा we zero. तो ये हम वैल्यू ज़ीरो पुट करेंगे तो हमारा ये आ जाएगा delta U is equal to Q, delta U is equal to Q आएगा ना, लेकिन मैंने यहाँ पर वी भी लगा दिया। इस वी का मतलब है heat transfer at constant volume, ठीक है, आपको ये ध्यान रखना है, heat transfer at constant volume. तो इतना ही है, ये Free Expansion है, इसको आप अच्छे से ध्यान रखेंगे। और ये भी आपने करना है, आपको पता होना चाहिए delta U is equal to Q V का क्या मतलब है, ठीक है। When no work is, when no work is done, यानी कि जहाँ पर जो कांस्टेंट, uh, वॉल्यूम जो है दो केसेस में हो सकता है, uh, या तो जो एक्सटर्नल प्रेशर है वो ज़ीरो है वैक्यूम में, या वॉल्यूम चेंज नहीं हो रहा है यानी कि वॉल्यूम कांस्टेंट है, तो delta U will become equal to, delta U will become equal to Q और क्यू वी। ये है Free Expansion. तो आप इसको अच्छे से करना और नोटबुक पे ज़रूर लिख कर देखना, और कोई भी प्रॉब्लम हो तो मेरे से पूछ सकते हो।